गुड मॉर्निंग स्टूडेंट आज हम Hindi व्याकरण में class seven specially class seven के लिए सिर्फ है ये वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ। तो हम लोग जानते हैं कि वर्तनी क्या है, कि शुद्ध शुद्ध वर्णमाला को लिखना और शुद्ध शुद्ध बोलना ही जो लिपि को हम लिखते हैं, उस लिपि चिन्ह को ही वर्तनी कहते हैं, या उसकी मात्राएँ जो होती है उसको भी। तो आइए चलते हैं, वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ क्या है इसके विषय में जानें। वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ हम क्यों और कैसे करते हैं? अब हम लिखते तो हैं, बोलते तो हैं, लेकिन उसके पीछे हम कुछ गलती भी करते हैं, जिससे कि हमारी शुद्धता लिखने की या बोलने की खत्म हो जाती है। वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ हम दो कारणों से करते हैं। पहला कारण है वर्तनी संबंधी नियम की जानकारी नहीं होना और अशुद्ध उच्चारण करना, जो कि वर्तनी संबंधी अशुद्धियों को दर्शाता है। अगर हम शुद्ध बोलते हैं, शुद्ध लिखते हैं तो यह वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ नहीं कहलाती है। लेकिन अगर हम बोलते भी गलत हैं और लिखते भी गलत हैं तो यह वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ कहलाती है। अब हम चलिए, कहने का मतलब इसको हम शुद्ध बोल और लिख कर सही कर सकते हैं। आइए चलें दूसरा पॉइंट, स्वर संबंधी अशुद्धियाँ। अब हम लोग जानते हैं कि वर्णमाला में दो तरह के वर्ण हैं, स्वर वर्ण और व्यंजन वर्ण। तो स्वर वर्ण, स्वर संबंधी अशुद्धियाँ क्या है इसके विषय में जानें। स्वर संबंधी अशुद्धियों में अनावश्यक यानी गलत मात्रा डालना। मान लीजिए किताब लिखना है, क में हर्षिकार की मात्रा होगा, तो में आ की मात्रा होगा, अब ब होगा। लेकिन अगर हम लिख देते हैं क दीर्घ ही ट आकार, तो की जगह ट उच्चारण कर दें और लिख भी दें, किताब हो जाएगा, जो कि बिल्कुल गलत है। इसलिए यानी अना अनावश्यक गलतियों से भी होता है, या मात्रा का उपयोग बोलने या लिखने में नहीं करना, इन सभी कारणों से स्वर संबंधी अशुद्धियाँ होती है। जैसे उदाहरण के तौर पर देख लीजिए, आधार। आधार शब्द जो है हम लोग बोलचाल में बोल देते हैं आधार, जबकि आधार नहीं होता है, आधार होता है। आधार मीन्स बेस, जो कि आधार शब्द अशुद्ध है, आधार शब्द शुद्ध है। उसी तरह आधीन, आधीन नहीं होता है, ये गलती है, अशुद्ध है, क्योंकि इसमें आ की मात्रा लग गई है, जो कि वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ हैं। लेकिन आधीन के जगह अधीन होगा, जो कि बिल्कुल शुद्ध शब्द है। उसी तरह पालतू, पालतू में हर्षुकार का मात्रा का उपयोग किए हैं, जो कि गलत है, जबकि पालतू शब्द में दुर्गौ की मात्रा उपयोग करने से यह शब्द शुद्ध बन जाता है। तो आपने समझ लिया स्वर संबंधी अशुद्धियाँ। आइए अब चलते हैं हरसई की मात्रा वाली स्थान पर, या हरसई की मात्रा का सही स्थान पर अगर हम यूज नहीं करते हैं, नहीं लगाते हैं, तो यह भी अशुद्धियाँ कहलाती है। हरसई संबंधी अशुद्धियाँ जैसे अग्नि। अब देखिए अ ग न हरसई होगा तो ग के पहले हरसई लगेगा, यह अशुद्ध शब्द है, लेकिन अ आदि ग न हरसई यानी ग से पहले हर्षिकार लगा तो यह शब्द शुद्ध है। पश्चिम, प आदि सौ च, जबकि तालब सौ से पहले हर्षिकार लगना था, यह हर्षिकार की मात्रा तो पश्चिम होता, लेकिन पहले बाद में लगा है इसलिए यह गलत है, यह शुद्ध है। इसी तरह बुद्धि, बुद्धि आदि ऐसे बहुत सारे शब्द हम लिखकर समझ सकते हैं। आइए व्यंजन संबंधी अशुद्धियों के विषय में जानें। अब जो हम जानते हैं कि स्वर के बाद व्यंजन आता है, इसमें किस प्रकार की अशुद्धियाँ हम करते हैं, तो व्यंजन संबंधी अशुद्धियों में प्रायः ब की जगह क्या लिख देते हैं, ब, ब की जगह व, व की जगह ब। ये सारी गलतियाँ जो हम करते हैं इससे हमारी क्या हो जाती है, वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ हो जाती है। तो आइए जानें उदाहरण के तौर पर बौरिका अक्ष वृक्ष, जबकि यह बिल्कुल अशुद्ध शब्द है। वृक्ष शब्द का वौरिका अक्ष होगा जो कि शुद्ध शब्द है। ब नो वन, ये वन मीन्स हो जाता है कुछ शब्द अलग, लेकिन वन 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 मीन्स जंगल हो जाता है। वार वार्ता, वार्ता कोई शब्द नहीं है क्योंकि यह वर्तनी संबंधी अशुद्धियाँ हैं। व की जगह व, ब का उच्चारण किए हैं, लेकिन सही शब्द क्या है, वो आकार तो पर आकार वार्ता आदि ऐसे बहुत सारे शब्द लिखकर हम समझ सकते हैं। अब उसी तरह दंतनो, मूर्धंतनो, मूर्धंतनो, दंतनो अथवा दंतनो मूर्धंतनो संबंधी अशुद्धियाँ, इसमें भी प्रायः मूर्धंत नौ की जगह दंत नौ का प्रयोग अथवा दंत नौ की जगह मूर्धन्य नौ का प्रयोग कर देते हैं, जिससे कि नौ संबंधी अशुद्धियाँ हो जाती है। ठीक उसी तरह तालब सौ, मूर्धन सौ, दंत सौ, तालब सौ की जगह कभी मूर्धन सौ, कभी मूर्धन सौ की जगह दंत सौ, कभी दंत सौ की जगह तालब सौ अगर करते हैं तो यह गलती होती है। तो की जगह ठ, ज्ञ की जगह आधी गय, अक्ष की जगह छ लिख देते हैं, र की जगह री लिखते हैं, या र की जगह री होना चाहिए या प्र या प्र होना चाहिए। इस तरह की जो अशुद्धियाँ होती है इसे भी हम दंतनो, मूर्धंतनो या उससे संबंधित और अक्षरों के साथ जुड़ सकता है। आइए अब जानते हैं संयुक्त व्यंजन संबंधी अशुद्धियाँ। संयुक्त व्यंजन का मतलब हुआ जिसमें दो तरह के व्यंजन आपस में मिलकर, या हो सकता है दो से अधिक भी व्यंजन आपस में मिलकर तीसरे शब्द में जुड़कर वह एक शब्द का निर्माण करता है, लेकिन जहाँ दो का होना चाहिए तहाँ तीन तीन होना चाहिए, वहाँ दो शब्दों का हम जुड़ाव करते हैं जो गलत हो जाती है। इन अशुद्धियों में एक समान व्यंजन को एक साथ संयुक्त रूप से नहीं लिखने पर, र संयुक्त लिखने अथवा नहीं लिखने पर संयुक्त व्यंजन संबंधी अशुद्धियाँ हो जाती है। चलिए उदाहरण से समझ लेते हैं आगे। जैसे कि अनुस्वार है। अब देखिए इसमें अनुस्वार, वर्तनी संबंधी अशुद्धियों में अनुस्वार भी है, अनुनासिक भी है। अनुस्वार का मतलब होता है जो किसी अक्षर के ऊपर हम बिंदु नुमा लगाते हैं वह अनुस्वार है, जबकि चांद बिंदु जब लगाते हैं तो वह अनुनासिक होता है। तो इन अशुद्धियों में क्या है कि अनुस्वार की जगह चांद बिंदु का प्रयोग कर लेते हैं, कभी चांद बिंदु की जगह अनुस्वार लगा देते हैं। तो इस तरह की गलतियां जो होती है यह भी वर्तनी संबंधी अशुद्धियां हैं। तो आइए जानें इस अशुद्धियों के विषय में। मम आकार अनुस्वार गौ न आकार मांगना, यह गलत है, जबकि मांगना शब्द में चांद बिंदु लगेगा, गौ न आकार मांगना। अंधा, ओम ओम अन, अ चांद बिंदु ध आकार अंधा, यह शब्द बिल्कुल गलत है, जबकि अंधा शब्द में ओम अनुस्वार लगेगा। इसलिए यह जो अनुनासिक और अनुस्वार संबंधी गलतियां हम लोग करते हैं, इससे हमारी क्या होती है, वर्तनी संबंधी अशुद्धियां हो जाती है और न हम शुद्ध बोल पाते हैं न लिख पाते हैं। तो बच्चों, लिखते समय इस बात पर गौर रखें, ध्यान रखें और सीखने का प्रयास करें। धन्यवाद।